Hello students, welcome again to my channel SandeepJainClasses। आज हम क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश कंपलसरी की फर्स्ट टेक्स्ट बुक Rainbow के fifth chapter india's gifts to the world के first part how yoga heals, योग किस प्रकार बीमारी को ठीक करता है, इसकी स्टडी करेंगे। लाइन टू लाइन इसका हिंदी में ट्रांसलेशन देखेंगे और बीच-बीच में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को डील करेंगे। Let's begin. How yoga heals, योग किस प्रकार बीमारी को ठीक करता है। It has become common knowledge that yoga is good for you. यह एक सामान्य ज्ञान की बात हो गई है कि योग आपके लिए अच्छा है। ये सभी को पता है, अब सामान्य ज्ञान की बात हो गई है कि योग हम सबके लिए बहुत ही अच्छा है, हमारे लिए लाभदायक है। Currently yoga is being used as a therapy for cancer, infertility, lung disease, multiple sclerosis, Parkinson's disease, insomnia, high blood pressure and joint pain. आजकल योग को कैंसर, संतानहीनता, फेफड़ों की बीमारी, हमारे स्नायु तंत्र की बीमारी, मल्टीपल स्क्लेरोसिस का मतलब ऐसी बीमारी होती है जिसके अंदर हमारी अनुभव करने की, बोलने की, चलने की क्षमता में कमी आ जाती है। पार्किंसंस की बीमारी जिसके अंदर हाथ पैर कांपने लग जाते हैं, अनिद्रा की बीमारी जिसमें नींद नहीं आती, उच्च रक्तचाप जिसको हाई बीपी कहते हैं, और जोड़ों के दर्द, इन सब में उपचार के रूप में काम में लाया जा रहा है। यानी ये जो बीमारियां जिनका यहाँ नामोल्लेख किया गया है, इन सब के अंदर योग को एक उपचार के रूप में, एक थेरेपी के रूप में काम में लिया जाता है। Yet there is very little awareness and understanding on exactly how yoga heals, even in the yoga and medical communities. और फिर भी यहाँ तक कि योग विज्ञानी और जो चिकित्सक हैं उनके समुदायों में भी इस बारे में बहुत ही कम जागरूकता है, बहुत ही कम समझ है कि योग वास्तव में किस प्रकार किसी बीमारी को ठीक करता है। यानी उन लोगों को भी ये नहीं पता कि योग वास्तव में ठीक कैसे करता है, इसकी प्रक्रिया क्या है। उन्हें ये ज़रूर पता है कि योग अच्छा है, लेकिन इसकी प्रक्रिया क्या है, ये ठीक कैसे करता है, वो उन्हें ज्ञात नहीं है। The key is to understand the relationship between stress, yoga and disease. और इसकी जो की है, इसकी जो सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि हमें तनाव, योग और बीमारी के बीच संबंधों को समझना होगा। Medical research estimates that as much as 90% of illness and disease is stress related.
मेडिकल रिसर्च ये अनुमान लगाती है, यानी चिकित्सा संबंधी अनुसंधान का ये अनुमान है कि लगभग 90 परसेंट रोग व बीमारियाँ तनाव से जुड़ी हुई है, वो स्ट्रेस से जुड़ी हुई हैं। A few of the many diseases and conditions that have been linked to an overactive stress response include cardiovascular disease, depression, anxiety, some types of diabetes mellitus, etc. और कुछ प्रकार की जैसे अनेक बीमारियाँ जो इससे संबंधित है, उनमें से कुछ जो अत्यधिक तनाव संबंधी प्रतिक्रिया से जुड़ी हुई है, जो ओवर एक्टिव स्ट्रेस रिस्पॉन्स से जुड़ी हुई है, वो हैं सबसे पहले तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज यानी हृदय और रक्त वाहिनियों से संबंधित बीमारी, डिप्रेशन यानी अवसाद, आदमी निराशा में चला जाता है, डिप्रेशन, एंजाइटी चिंता, some types of diabetes mellitus और कुछ विशेष प्रकार के मधुमेह के रोग, शुगर की बीमारी जिसे कहते हैं, वो सब इससे जुड़े हुए हैं। What we feel as stress is the product of the sympathetic nervous system or the fight or flight response, an almost instantaneous surge in heart rate, cardiac output, blood pressure, sweating, shallow breathing and metabolism combined with the tensing of muscles. इसको देखिए विशेष रूप से समझिए, जिसे हम तनाव की तरह महसूस करते हैं, what we feel as stress, वो क्या है? वह अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जिसे बोलते हैं, हमारे अंदर एक प्रतिरक्षा प्रणाली है ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, हिंदी में इसे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कहते हैं, जिसको हम फाइट और फ्लाइट रेस्पॉन्स भी कहते हैं, जो लड़ो या भागो प्रतिक्रिया दर्शाती है। यानी जब हम विपरीत परिस्थिति में फंस जाते हैं तो हमारा शरीर इस स्थिति में निर्णय करता है कि हमें वहाँ पे फाइट करना है यानी लड़ना है, उससे मुकाबला करना है, या फ्लाइट करना है यानी उस स्थिति से दूर हट जाना है, उसको टाल देना है या भाग जाना है। तो ये जो स्ट्रेस है ये इसी की उपज है। इसमें शरीर में कौन-कौन से लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं? हृदय की धड़कन की गति में लगभग तत्काल वृद्धि हो जाती है, instantaneous surge in heart rate, तत्काल हृदय की धड़कन बढ़ जाती है। हृदय की कार्य शक्ति में वृद्धि हो जाती है, जो कार्डियक आउटपुट है वो बढ़ जाता है। उच्च रक्तचाप हो जाता है यानी हाई बीपी हो जाती है, पसीना आता है, श्वसन क्रिया में और शरीर की रासायनिक प्रक्रिया जैसे उपापचय उसके अंदर धीमापन हो जाता है और साथ ही मांसपेशियों का खिंचाव भी इसी में सम्मिलित हैं। तो ये कुछ एक लक्षण हैं जो तनाव को प्रकट करते हैं, जो शरीर का एक प्रतिरक प्रतिरक्षा तंत्र है उससे ये संबंधित है, जिसको अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कहते हैं, फाइट और फ्लाइट सिस्टम इसे कहते हैं।
Internally the fight or flight response shuts down digestion and elimination and reduces blood flow to the internal organs. आंतरिक तौर से फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स जो है वो पाचन क्रिया और उत्सर्जन क्रिया को बंद कर देती है और शरीर के आंतरिक अंगों में रक्त के संचार में कमी कर देती है। ये इसके प्रभाव हैं। Short term this stress reaction is a good thing. अब शॉर्ट टर्म में यानी कम समय के लिए तो ये जो तनाव प्रतिक्रिया है ये हमारे शरीर के लिए अच्छी है, हमें विपरीत स्थिति में लड़ने के लिए मदद करती है। The fight or flight response prepares us to respond to any environmental threat by fighting against it or fleeing from it. यह लड़ो या भागो प्रतिक्रिया जो है यह हमें किसी भी एनवायरमेंटल खतरे से लड़कर या उससे भागकर मुकाबला करने हेतु तैयार करती है। ये हमें इस हेतु प्रिपेयर करती है। बट लॉन्ग टर्म, लेकिन लंबी अवधि के लिए continuous exposure to stress is harmful. लगातार तनाव से ग्रस्त रहना हानिकारक होता है। Placing excess wear and tear on the body's systems, और इसके कारण क्या होता है कि हमारे शरीर के जो सिस्टम है उसमें अत्यधिक वेयर एंड टेयर यानी टूट फूट हो जाती है। इसके कारण शरीर के अंदर वेयर टेयर बढ़ जाता है and severely limiting the body's natural maintenance and healing abilities. और शरीर के अंदर जो नेचुरली रख रखाव और बीमारियों को ठीक करने की क्षमताओं, जो क्षमताएं पाई जाती है उसे गंभीर रूप से ये लिमिट कर देती है, सीमित कर देती है। तो ये इसके नुकसान हैं लंबी अवधि के लिए। शॉर्ट टर्म में तनाव फायदेमंद है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये बहुत ही नुकसानदायक है। Chronic stress can lead to continuously high levels of cortisol. Chronic stress यानी लंबी अवधि तक रहने वाला तनाव, ये क्या करता है, lead to continuously high levels of cortisol. यह तनाव पैदा करने वाले हार्मोन कोर्टिसोल की मात्रा में वृद्धि कर सकता है। कोर्टिसोल जो है वो तनाव पैदा होने पर हमारे शरीर में उत्पन्न होने वाला हार्मोन है। The hormone at normal levels help to maintain an active healthy body including regulation of metabolism and blood pressure. ये हार्मोन ये जब सामान्य स्तर पर शरीर होता है तो शरीर को चुस्त बनाने में और स्वस्थ बनाने में मदद करता है। कैसे मदद करता है? शरीर की रासायनिक क्रिया जो है, उपापचय और शरीर का जो रक्तचाप है उसको नियमित करके, इस तरह से ये हमारे शरीर में मदद करता है। लेकिन but excessive amounts of cortisol can suppress the immune system and cause sleep disturbances and loss of appetite. लेकिन कॉर्टिसोल की अत्यधिक मात्रा शरीर की बीमारियों से रक्षा करने वाले तंत्र को समाप्त कर सकती है और हमारे नींद में व्यवधान और भूख में कमी ला सकती है। उस व्यक्ति को नींद कम आना, भूख कम लगना, ये समस्याएं पैदा हो सकती हैं। High levels of cortisol can also increase your heart rate, blood pressure and your cholesterol and triglyceride levels, risk factors for both heart attacks and strokes. और आगे देखिए, इससे और भी नुकसान हो सकते हैं कि कॉर्टिसोल की मात्रा का ऊंचा स्तर आपके हृदय की गति, आपके रक्तचाप और आपके कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी वसा होती है जो हमारे रक्त को गाढ़ा कर देती है, और ट्राइग्लिसराइड ये भी रक्त में पाई जाने वाली एक प्रकार की वसा है जो हमारे हृदयाघात और पक्षाघात दोनों के लिए खतरे का घटक होती है। यानी हार्ट अटैक इसके कारण बढ़ जाते हैं, इसके कारण स्ट्रोक्स बढ़ जाते हैं, लकवा, लकवा मार सकता है। तो इस तरह से ये चीज़ें कॉर्टिसोल ज़्यादा मात्रा में होने पे बढ़ सकती हैं। The by products of cortisol act as sedatives which can lead to changes in mood, especially to feeling of depression. और कॉर्टिसोल के कुछ बाई प्रोडक्ट्स भी पैदा होते हैं, कुछ उप उत्पाद पैदा होते हैं, वो तंत्रिका तंत्र को शांत करने या नींद लाने का कार्य करते हैं, सेडेटिव की तरह बिहेव करते हैं, जो हमारे मूड को चेंज कर देते हैं और ख़ास तौर से उसे निराशा की ओर, अवसाद की ओर ले जा सकते हैं। ये इसके नुकसान हैं। फॉर्चुनेटली, सौभाग्य से, the body has a natural counterbalance to the fight or flight response called the parasympathetic nervous system or the relaxation response. लेकिन सौभाग्य से हमारे शरीर में फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स को काउंटर बैलेंस करने के लिए, यानी इसको संतुलित करने के लिए एक स्वाभाविक शक्ति होती है जिसे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम यानी परानुकंपी तंत्रिका तंत्र कहते हैं, और इसको रिलैक्सेशन रेस्पॉन्स भी कह सकते हैं, यानी तनाव मुक्ति की अनुक्रिया या प्रतिक्रिया कहते हैं, जो तनाव से हमें मुक्त करती है। The parasympathetic nervous system becomes activated when the threat or stressor has passed or ended, but it can also be consciously activated by deepening the breath and by relaxing the skeleton muscles. परानुकंपी तंत्रिका तंत्र उस समय सक्रिय हो जाता है जब कोई खतरा या तनाव उत्पन्न करने वाली जो स्थितियां हैं वो समाप्त हो जाती है, वो चली जाती हैं, तो शरीर शांत होना शुरू हो जाता है। लेकिन इस सिस्टम को हम गहरी सांस लेकर यानी श्वसन क्रिया को गहरा करके और शरीर के हमारे स्केलेटन सिस्टम और मांसपेशियों को इजी करके, उनको ढीला करके जानबूझकर भी सक्रिय कर सकते हैं। When activated, the parasympathetic nervous system lowers blood pressure, heart rate and respiration, the pace of the breath. जब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम तंत्रिका तंत्र को सक्रिय किया जाता है, यानी इस ये सिस्टम जब है सक्रिय हो जाता है, इसको सक्रिय किया जाता है, तो हमारा रक्तचाप जो है वो मंद कर देता है, हृदय की गति को मंद कर देता है और श्वसन क्रिया को भी मंद कर देता है। ये इसके लक्षण हैं। The pace of the breath यानी श्वसन क्रिया को धीमा कर देता है। Digestion and elimination are allowed to be stimulated and blood is free to travel to the digestive, reproductive, glandular and immune systems, systems necessary for the promotion of long-term health. पाचन और उत्सर्जन तंत्र को उत्तेजित होने दिया जाता है, यानी ये सिस्टम नॉर्मल काम करने लग जाते हैं, और रुधिर बिना व्यवधान के पाचन तंत्र, प्रजनन तंत्र, ग्रंथियों में और प्रतिरक्षण तंत्रों में संचरण करने लगता है, यानी रुधिर का बहाव नॉर्मल हो जाता है। ये सभी व्यवस्थाएं लंबी अवधि तक के स्वास्थ्य के उत्थान के लिए आवश्यक होती है, यानी हमारा स्वास्थ्य जो है इन सभी गतिविधियों के सुचारू संचालन, संचालन पर निर्भर करता है। The relaxation response is also known as the rest and renew stage, when the body has the time and resources to heal the body and to respond to illness. Relaxation response यानी विश्राम प्रतिक्रिया, इसको आराम व शक्ति के पुनर्भरण की अवस्था भी कहते हैं। जब शरीर में शरीर की बीमारियों को ठीक करने के लिए और बीमारियों के प्रति एक्टिव रहने के लिए पर्याप्त समय और संसाधन होते हैं।
तो इस तरह से ये हमारे शरीर को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। ऑब्वियसली, स्पष्ट तौर से, by increasing the frequency, time and depth of the relaxation response, we not only allow our body to recover from illness and disease, but we also practice preventive medicine by allowing the body to perform all of its essential maintenance task. तो स्पष्ट है यहाँ पे कि स्पष्ट तौर से विश्राम अनुक्रिया की आवृत्ति समय और गहनता को बढ़ाकर, यानी इसकी आवृत्ति को बढ़ाकर, इसके समय को बढ़ाकर और इसकी गहराई को बढ़ाकर हम न केवल अपने शरीर की बीमारियों से स्वस्थ होने में ये मदद करती है, यानी शरीर को बीमारियों से मुक्त करने में मदद करती है, बल्कि हम शरीर को उसके रखरखाव से संबंधित सभी आवश्यक कार्यों को करने देकर और बचाव करने वाली औषधियों का उपयोग भी करते हैं, यानी निवारक औषधियों का उपयोग भी करते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर हम इसका अभ्यास करें, यानी विश्राम अनुक्रिया के अभ्यास के द्वारा हमारा शरीर न केवल स्वस्थ हो सकता है, सक्रिय हो सकता है, अपितु इसकी रोगों से लड़ने की शक्ति भी बढ़ जाती है। Yoga's emphasis on long, deep breathing and conscious relaxation activates the parasympathetic nervous system and promotes its rest and renew functions. योग में अब देखिए कि यही चीज़ होती है कि योग का लंबी और गहरी सांस लेने पर और जानबूझकर किए गए शिथिलीकरण यानी रिलैक्सेशन, तो ये जो जानबूझ के रिलैक्सेशन किया जाता है, शिथिलीकरण पर जोर दिया जाता है, इसे परानुकंपी तंत्रिका तंत्र सक्रिय हो जाता है और इसकी आराम और पुनर्नवीनीकरण की क्रियाओं को बढ़ाता है। यानी इस प्रकार से हम योग के द्वारा जानबूझकर हमारे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को हम सक्रिय कर सकते हैं। In fact, a recent study has shown yoga to decrease the level of the stress hormone cortisol in the blood. वास्तव में हाल ही में हुई एक स्टडी से ये भी पता चलता है कि योगा करने से हमारे शरीर में तनाव पैदा करने वाले हार्मोन कोर्टिसोल को कम किया जा सकता है। ये भी हमें हाल की, हाल ही में हुए अध्ययन से पता चला है, उससे ये प्रदर्शित होता है। The meditative practices of yoga help to reduce the responsiveness of the mind to stressors and to lessen the intensity of the fight or flight response. योग की ध्यान संबंधी क्रियाएं, मेडिटेटिव एक्टिविटीज जो हैं, तनाव उत्पन्न करने वाली वस्तुओं या स्थितियों के प्रति मस्तिष्क की प्रतिक्रिया की तीव्रता कम करती है। यानी मस्तिष्क जो है वो तनाव के प्रति जल्दी से उत्तेजित नहीं होता है, वो शांत रहता है ऐसी परिस्थितियों में। और लड़ो या भागो अनुक्रिया की तीव्रता को भी ये कम करती है। Yoga also teaches us to see potential stressors as challenger, challenges rather than threats, enabling one to avoid the stress response entirely. और इसके अलावा एक महत्वपूर्ण काम योग योग यह करता है कि योग हमें तनाव उत्पन्न करने वाली संभावित स्थितियों को खतरे के रूप में देखने के बजाय चुनौती के रूप में देखना भी सिखाता है। वो कहता है ये खतरा नहीं है, ये हमारे सामने चुनौती है, इस चुनौती से हमें पार पाना है। और इस तरह से व्यक्ति को तनाव प्रतिक्रिया को टालने में पूरी तरह से योग्य बना देता है, समर्थ बना देता है। Not only does yoga's ability to activate the parasympathetic nervous system reduce stress and allow the body to heal itself, but the practice of yoga also improves the body's inherent healing abilities. योग की परानुकंपी तंत्रिका तंत्र को सक्रिय करने की क्षमता न केवल तनाव को कम करती है और शरीर को अपने आप बीमारी से ठीक होने में भी मदद करती है, बल्कि योगा के अभ्यास के द्वारा शरीर की बीमारियों को ठीक करने की जो हमारे अंदर इनहेरेंट यानी प्राकृतिक या जन्मजात जो क्षमताएं होती है उसमें भी सुधार लाता है, उसमें भी ये इम्प्रूवमेंट लेकर आता है। The inverting, twisting and compressing that occur in yoga postures enhance the circulation of blood and body fluids. योगासनों में कुछ ऐसी क्रियाएं होती है जिसमें शरीर को ऊपर नीचे करना पड़ता है, मरोड़ना पड़ता है, उसको कंप्रेस करना पड़ता है। तो ये सभी क्रियाएं जो हैं शरीर में रक्त के संचार और शरीर के द्रवों को द्रवों के संचार की क्रिया को बढ़ाती है। और इससे क्या होता है, This increase in circulation not only improves the body's ability to deliver the materials needed to allow healing to take place, but also activates the lymphatic system to maintain normal functioning of the immune system and inflammation response. देखिए इससे क्या फ़र्क पड़ जाता है कि रक्त संचार में ये जो वृद्धि हो जाती है, यह न केवल रोगों से ठीक होने के लिए शरीर को आवश्यक सामग्री प्रदान करती है और बीमारियों को ठीक होने की शरीर की क्षमता में सुधार लाती है, बल्कि हमारे प्रतिरक्षा तंत्र और शोध प्रतिक्रिया के सामान्य कार्यों को बनाए रखने के लिए हमारे लिम्फेटिक सिस्टम को यानी लसीका तंत्र को भी सक्रिय करती है। लिम्फेटिक सिस्टम में श्वेत रक्त कणिकाएं जो शरीर में जो कीटाणु, जीवाणु आदि प्रवेश कर जाते हैं उनको नष्ट करने का कार्य करते हैं। तो लिम्फेटिक सिस्टम को भी ये सक्रिय करती है। Yoga postures also improve muscle strength, flexibility and range of motion, all very important for the healing and prevention of musculoskeletal disease such as arthritis and osteoporosis. और इसके अलावा योगासन जो हम करते हैं उसमें मांसपेशियों की शक्ति, उनकी लचीलेपन की क्रिया और उनकी विभिन्न प्रकार की गतिशीलता में भी सुधार लाते हैं। और इस सुधार लाने से क्या होता है कि ये सभी मांसपेशियां और अस्थि पंजर जो हैं, ये हड्डियों की जो बीमारियां हैं जैसे गठिया और ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों के कमज़ोर होकर टूटने की जो बीमारियां हैं उसको ठीक करने में ये मदद करता है और उसको रोकने में ये बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। Yoga's emphasis on deep breathing combined with back bends improves lung capacity and function. एक और योग का लाभ ये है कि योग का गहरी सांस लेने, डीप ब्रीदिंग, और जो बैक बेंड्स करते हैं यानी पीठ को विभिन्न तरह से मोड़ने पर जोर दिया जाता है, इससे हमारे फेफड़ों की क्षमता बढ़ती है और कार्यशक्ति भी बढ़ती है। Practicing yoga also encourages one to lead a healthier lifestyle through developing the self-awareness and discipline required for positive behavior modification. और योगाभ्यास करने से किसी भी व्यक्ति में सकारात्मक व्यवहार परिवर्तन के लिए आवश्यक जो जागरूकता है वो उसमें आती है, अनुशासन का विकास होता है, इससे वो और अधिक स्वस्थ जीवन जीने के लिए उत्साहित होता है। While yoga provides such a strong support to the body's healing mechanisms, it is important to view yoga as an adjunct or complementary therapy and not relied upon as the only therapy for healing diseases. देखिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण लास्ट इन पंक्तियों में बताया गया है कि यद्यपि शरीर की बीमारियों को दूर करने की प्रक्रिया में योग का बहुत सहयोग मिलता है, अत्यधिक सहयोग मिलता है, और फिर भी यह आवश्यक है कि योग को हम एक सहायक या पूरक चिकित्सा पद्धति समझें, उसको एक एडजंक्ट या कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी समझें और इसे रोग को ख़त्म करने वाली या रोग को मिटाने वाली एकमात्र चिकित्सा पद्धति समझकर पूरी तरह इस पर निर्भर न रहें। तो इस प्रकार से हमने देखा कि इस अध्याय के अंदर लेखक टिमोथी बर्गिंग ने योग और मानसिक तनाव तथा बीमारियों के मध्य संबंध स्थापित करते हुए भारतीय योग की वैज्ञानिक भूमिका की प्रशंसा की है। और यहाँ पे इस अमेरिकी योग विशेषज्ञ ने योग विद्या पर आधारित स्वस्थ जीवन की प्राचीन भारतीय पद्धति का वर्णन किया है। और मॉडर्न जो हमारी अस्वास्थ्यकर जो एनवायरनमेंट है, और इसमें योगा को शेष संसार के लिए एक अमूल्य उपहार माना है। बहुत बहुत धन्यवाद।